हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Maths Vatika में। दोस्तों मैं हूं Rupesh Yadav और इस वीडियो में हम लोग आज के पेपर का एनालिसिस करेंगे। आज जो भी क्वेश्चन हमारे पास अब तक आया है उन सभी क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे अच्छी तरह से देखेंगे, ठीक है। चलिए देखिएगा, पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पे Polygon से पूछा गया है और अब आपका Polygon से भी क्वेश्चन आना शुरू हो गया है। अब तक यहाँ से क्वेश्चन नहीं पूछा गया था। Polygon यानी कि बहुभुज। बहुभुज में कितने तरीके से क्वेश्चन पूछ, पूछा जा सकता है, ध्यान से समझ लीजिएगा। हालांकि इस टॉपिक को बहुत अच्छी तरह से हमने पढ़ा रखा है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक आपको मिल जाएगा। Polygon यानी कि बहुभुज। बहुभुज हम लोग बोलेंगे किसको? तीन या तीन से अधिक भुजाओं से घिरा हुआ कोई भी जो समतल आकृति होता है वह बहुभुज कहलाता है। जैसे त्रिभुज, चतुर्भुज, पंचभुज, दसभुज, बारहभुज, इन सभी को हम लोग Polygon बोलते हैं। और Polygon चाहे कोई भी हो, उसके सभी अंतःकोणों का इंटरनल एंगल का सम होता है एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी डिग्री, जहां एन के स्थान पर क्या लेंगे हम? नंबर ऑफ साइड्स लेंगे, यानी कि भुजाओं की संख्या। जैसे किसी सप्तभुज के सभी अंतःकोणों का योग क्या होगा, तो एन के जगह सात, सात माइनस दो कितना होगा, पाँच, पाँच गुने एक सौ अस्सी यानी कि नौ सौ डिग्री हो जाएगा। किसी बारह भुज के सभी अंतःकोणों का योग क्या होगा, तो एन के जगह बारह, बारह माइनस दो दस होगा, दस गुने एक सौ अस्सी यानी अठारह सौ डिग्री हो जाएगा। उसी तरह से किसी भी Polygon के प्रत्येक बाह्य कोण का माप क्या होगा, सॉरी सभी बाह्य कोण का माप क्या होगा, तो Polygon चाहे कोई भी हो उसके सभी बाह्य कोण का माप होता है आपका तीन सौ साठ डिग्री। जैसा कि हमने आपको बताया त्रिभुज, चतुर्भुज, पंचभुज, षष्ठभुज सबका सब क्या कहलाता है, Polygon कहलाता है। तो इसके अंदर में जो कोण बनता है उसको हम लोग अंतःकोण बोलते हैं और बाहर में जो कोण बनेगा उसको हम लोग बाह्य कोण बोलेंगे। अगर बात हम लोग करेंगे चतुर्भुज की, तो चतुर्भुज के सभी अंतःकोणों का योग क्या होगा, तो इनके जगह चार लीजिए, चार माइनस दो दो, दो गुणे एक सौ अस्सी यानी कि तीन सौ साठ डिग्री होगा। उसी प्रकार से बाहर में जो कोण बनता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग बाह्य कोण बोलते हैं बोलते हैं। तो कोई भी Polygon हो, चाहे चतुर्भुज हो, पंचभुज हो, उसके सभी बाह्य कोणों का योग तीन सौ साठ डिग्री होता है, ठीक है। चलिए, हाँ एक चीज और, Polygon चाहे कोई भी हो उसके अंतःकोण और बाह्य कोण यानी कि इंटरनल एंगल और एक्सटर्नल एंगल का सम आपका कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री होता है। जैसे देख लीजिए, प्रत्येक अंतःकोण मान लीजिए इधर आपका दे रखा है एक सौ तीस, तो इधर कितना होगा, इधर आपका पचास डिग्री होगा, क्योंकि सीधी रेखा पर एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनता है। तो Polygon चाहे कोई भी हो, आकृति चाहे कोई भी हो, उसके प्रत्येक अंतःकोण और बाह्य कोण का योग एक सौ अस्सी होता है, ठीक है। और देखिए यहाँ पे कुछ चीज आपको समझना है। अगर मान लीजिए प्रत्येक अंतःकोण का माप पूछ दे तो इससे क्या निकलेगा, यहाँ जो फॉर्मूला है सभी अंतःकोणों का माप। अब जितना कोण का संख्या है उससे भाग कर लीजिएगा तो इससे निकलेगा आपका भुजाओं की संख्या, सॉरी प्रत्येक कोण का माप, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब एक और चीज यहाँ पे पूछा जा सकता है आपसे, डायगोनल, किसी भी आकृति के विकर्णों की संख्या। तो विकर्णों के लिए फॉर्मूला क्या यूज करना है, n into N minus three by two, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमें एक चीज यहाँ पे और समझना है। अगर मान लीजिए कभी भुजाओं की संख्या पूछ दे ना, नंबर ऑफ साइड पूछ दे, तो इसके लिए हमें चाहिए होगा प्रत्येक बाह्य कोण। अगर प्रत्येक बाह्य कोण है तो आसानी से हम निकाल सकते हैं, क्योंकि प्रत्येक बाह्य कोण के माप में एक बाह्य कोण के माप से, ठीक है, प्रत्येक बाह्य कोण के योग में एक बाह्य कोण के माप से भाग करेंगे तो नंबर ऑफ साइड आपका यहाँ पे निकल जाएगा। ठीक है, आसानी से इसका हम लोग यूज कर लेते हैं। अब देखिएगा इस क्वेश्चन में क्या बोला था, बोला है कि एक बहुभुज के प्रत्येक अंतः कोणों का माप 135 डिग्री, प्रत्येक अंतः कोण का माप। इससे हम क्या करेंगे, इससे हम लोग प्रत्येक बाह्य कोण का माप निकाल लेंगे, क्योंकि किसी भी Polygon के प्रत्येक अंतः और प्रत्येक बाह्य कोण का सम 180 डिग्री होता है। तो हम क्या करेंगे, 180 डिग्री में से अंतः कोण का माप माइनस करेंगे तो बाह्य कोण का माप निकलेगा। कितना हो गया, 45 डिग्री। अब एक चीज आप यहाँ पे ध्यान से समझिएगा, सभी कोणों का योग क्या होगा, सभी बाह्य कोणों का योग क्या होता है 360 डिग्री, और प्रत्येक कोण का माप कितना है यहाँ पे 45 डिग्री। तो सभी कोण का माप 360 है और प्रत्येक का माप 45 है, तो एक कोण के माप से भाग करेंगे तो कोणों की संख्या निकलेगा, और किसी भी Polygon में जितना कोण होगा उतना ही भुजा होगा। 45 से काटिए, 45 दूना 90 यानी 45 अठे 360 हो जाएगा। इनका वैल्यू यहाँ पे कितना हो जाएगा, इनका वैल्यू यहाँ पे 8 हो जाएगा। तो यह सब कुछ फॉर्मूला है जिसका यूज हम लोग बहुत ही ज़्यादा अपने क्वेश्चन के अंदर करेंगे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। Polygon के अंदर आप लोगों को यह भी जानना पड़ेगा कि पूरक कोण किसको बोलते हैं, संपूरक कोण किसको बोलते हैं। जिन दो कोणों का योग 90 डिग्री होता है उसको पूरक बोलते हैं, जिन दो कोणों का योग 180 डिग्री होता है उसको संपूरक बोलते हैं। उस पर आधारित क्वेश्चन किस तरीके से पूछा गया है उनको हम लोगों ने Polygon टॉपिक के अंदर देखा है। आगे देखिए बोला क्या था, एक चतुर्भुज के चारों कोणों में यह अनुपात है, और अभी आपने देखा है कि किसी भी चतुर्भुज के चारों अंतः कोणों का योग होता है एक सौ अस्सी, सॉरी तीन सौ साठ डिग्री। यहाँ पे देखिए चारों कोण का माप कितना दे रखा है, 4 5 2 7, सबका योग होना चाहिए 360। जोड़िए 4 5 9 2 11 7 18, 18 को 360 बनाइए क्योंकि सभी कोण का माप 360 होना चाहिए। तो 18 में 20 से गुना करिएगा 360 हो जाएगा। अनुपात के प्रत्येक पदों में समान अंकों से गुना करने से मान में कोई अंतर नहीं आता है। ये अनुपातिक मान है, इसको रियल मान के बराबर हम लोग कर रहे हैं। प्रत्येक कोणों का योग 360 होता है। यहाँ पे जब हमने चारों कोणों को जोड़ा तो 4 5 9 2 11 7 18, 18 को 360 बनाने के लिए 20 से गुना। अब हमें पी और आर चाहिए तो केवल पी और आर का मान निकालेंगे। जब 20 से बिना गुना करिएगा तो 20 चौके 80 डिग्री हो जाएगा पी का मान, और आर का मान कितना हो जाएगा, 20 दूना 40 डिग्री हो जाएगा। ठीक है, पी और आर का मान निकल गया। अब हमें करना है थ्री पी, तो पी का वैल्यू कितना है 80, तो तीन गुना अस्सी आठ त्रिक चौबीस, दो सौ चालीस degree plus two R, R का वैल्यू है चालीस, दो गुना चालीस यानी कि अस्सी, दो सौ चालीस प्लस अस्सी कितना हो जाएगा तीन सौ बीस डिग्री। यही आपका किसका वैल्यू हो गया three P plus two R. यहाँ पे पी क्यू आर एस क्या था, एक चतुर्भुज के चारों अंतःकोणों के कोणों में अनुपात। ठीक है, आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पे क्या है। समचतुर्भुज से क्वेश्चन तो आपका हर बार पूछा गया है, इसलिए इस टॉपिक को हमने अलग हटा करके बहुत ही डिटेल में चीज़ों को समझाया है। समचतुर्भुज किसको बोलेंगे देखिएगा यहाँ पे, जिस चतुर्भुज का चारों भुजा बराबर होगा, और ध्यान से समझिएगा समचतुर्भुज और वर्ग में कंफ्यूज मत करिएगा। वर्ग का और समचतुर्भुज में समानता यह होता है कि वर्ग का भी चारों भुजा बराबर होता है और समचतुर्भुज का भी चारों भुजा बराबर होता है। डिफरेंस यह होता है कि वर्ग का चारों कोण भी बराबर होता है, प्रत्येक कोण का माप वहां पे 90 डिग्री होता है, जबकि इसके कोण का माप क्या होता है, डिफरेंट होता है। ठीक है, तो यह समचतुर्भुज है, इसका परिमाप बावन, तो चारों भुजा का माप यहाँ पे चारों भुजा का योग बावन दे रखा है, तो प्रत्येक भुजा का माप कितना निकलेगा, प्रत्येक भुजा का माप यहाँ पे तेरह, यानी कोई भी साइड लेंगे इसका वैल्यू तेरह। परिमाप बावन दे रखा है, चारों भुजा का योग परिमाप होगा और चारों भुजा बराबर है, तो फोर ए का वैल्यू बावन, तो ए का मान तेरह, तो प्रत्येक भुजा का माप निकल गया बावन। आगे देखिए डी वन का वैल्यू दस, होता क्या है देखिए समचतुर्भुज का जो दोनों विकर्ण होता है ना वो एक दूसरे को काटता है नब्बे डिग्री पर, ठीक है। यह दोनों विकर्ण एक दूसरे को कितना डिग्री पे काटेगा, नब्बे डिग्री पे, यानी जहां पे काटा वहां पे नब्बे डिग्री का कोण, और एक दूसरे को जिस पॉइंट पे काटता है ना वहां पे समद्विभाजित हो जाता है। जैसे एक विकर्ण का लंबाई कितना दे रखा है यहाँ पे दस, तो आधे का माप आपका पाँच हो जाएगा। आधे कहने का मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक का माप कितना हो गया, पाँच। इससे हम क्या कर सकते हैं, दूसरे विकर्ण के आधे का माप निकाल सकते हैं। इस वाले पार्ट को केवल देखिए आप, यहाँ पे एक आपका ट्रायंगल बना है, त्रिभुज बना है, और वह त्रिभुज किस तरीके का है, समकोण त्रिभुज, क्योंकि जिस त्रिभुज का कोई एक कोण नब्बे डिग्री होगा वह समकोण त्रिभुज कहलाएगा। और समकोण त्रिभुज में नब्बे डिग्री के सामने वाला भुजा कर्ण, यह कर्ण है, यह लंब है, अगर हम ट्रिपलेट लगाते हैं तो आधार निकल जाएगा। तो तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, एक सौ उनहत्तर में से पच्चीस माइनस करेंगे एक सौ चौवालीस, इसका वर्गमूल कितना हो जाएगा बारह। पाँच बारह तेरह का ट्रिपलेट आपका बनता है, जिसको आपको ध्यान रखना है। समकोण त्रिभुज का साइड्स जो है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रिपलेट। जैसे तीन चार पाँच हो गया, छः आठ दस हो गया, पाँच बारह तेरह हो गया, इस प्रकार से आठ पंद्रह सत्रह हो गया। तो इनमें से कोई दो पता होगा तो तीसरा हम लोग आसानी से निकाल लेते हैं, या फिर आप यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम लगा सकते हैं। कर्ण बराबर, यह तो कर्ण ही होगा ना, रूट अंडर यहाँ पे लंब निकालना है, लंब या आधार कुछ भी मान सकते हैं, तो लंब बराबर रूट अंडर कर्ण का स्क्वायर माइनस आधार का स्क्वायर। अब इससे क्या हुआ, जो दूसरा विकर्ण है इसके आधे का माप बारह आ गया, तो पूरा का पूरा दूसरा विकर्ण कितना हो जाएगा, पूरा का पूरा दूसरा विकर्ण हो जाएगा चौबीस। तो एक विकर्ण दस, दूसरा विकर्ण चौबीस निकल गया। हमें निकालना है समचतुर्भुज का क्षेत्रफल, और किसी भी समचतुर्भुज का जो क्षेत्रफल होता है वह होता है आपका एक बट्टा दो गुने पहला विकर्ण जो कि है दस गुने दूसरा विकर्ण जो कि है आपका चौबीस। एक बट्टा दस, एक बट्टा दो गुने दस गुने चौबीस, एक बट्टा दो गुने पहला विकर्ण गुने दूसरा विकर्ण। बस सोल्व करिए, आंसर आपका आ जाएगा। दो से काटेगा यहाँ पे कितना होगा बारह, बारह गुने दस यानी एक सौ बीस, यही आपका यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन देखिए बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, बोला था दो लाइन एक दूसरे के ऊपर परपेंडिकुलर है, तो इस तरफ वाले कोण का माप सत्तर, तो इस कोण का माप कितना हो जाएगा एक सौ दस डिग्री, क्योंकि सीधी रेखा पर एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनता है। इधर सत्तर, इधर इधर दस, एक सौ दस, इधर अस्सी, तो इधर कितना होता एक सौ हो जाता। ठीक है, आगे चलिए अगला क्वेश्चन बहुत ही यह भी ज़्यादा सिंपल था। गोला दे रखा था, बोला एक गोले का त्रिज्या सात सेंटीमीटर, इसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल या वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल दोनों एक ही होता है। क्या होता है इसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल four four pi r square. ठीक है, और अगर हम बात करें गोले के आयतन की तो क्या होगा गोला का आयतन फोर बाई थ्री पाई आर क्यूब, यह होता है आपका गोले का आयतन। तो अगर आयतन निकालना होगा तो यह फॉर्मूला, पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना होगा तो इस फॉर्मूला का यूज हम लोग यहाँ पे कर लेंगे। ऊंचाई क्या होता है, त्रिज्या का दोगुना यानी व्यास के बराबर। अब यहाँ पे बोला है कि त्रिज्या सात है तो लगाइए फॉर्मूला, चार गुने पाई के जगह बाईस बट्टा सात इंटू आर स्क्वायर, आर का वैल्यू सात है तो सात गुने सात, सात से सात कैंसिल हो गया, बाईस सते एक सौ चौवन, एक सौ चौवन चौके चार चौके सोलह छः, पंद्रह चौके साठ और छः छियासठ। इसको चेक कर लीजिए एक बार, बाईस सते एक सौ चौवन होगा ना, एक सौ चौवन में चार से गुना करेंगे, चार चौके सोलह छः हासिल एक, पंद्रह चौके साठ और एक इकसठ, छः सौ सोलह हो जाएगा। ठीक है, क्या होगा आपका 616, यही आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। देखिए डायरेक्ट जहां भी पाई यूज होता है ना, जहां भी पाई यूज होता है यानी इसका वैल्यू बाईस बट्टा सात होगा, और अगर ऑप्शन पूर्णांक में दे रखा है बाईस बट्टा सात कहने का मतलब कितना होगा यहाँ पे ग्यारह, तो जो ऑप्शन आपका ग्यारह से कटने वाला होता है वही ऑप्शन हमारा आंसर हो जाता है। तो जब कैलकुलेशन बड़ा दे दे, डाटा बड़ा दे दे, उस केस में हम क्या चेक करेंगे कि इनमें से कौन सा ऑप्शन ग्यारह से कट रहा है, उन्हीं के आंसर होने के चांसेज होंगे। अगर मान लीजिए कि तीन ऑप्शन इसी से हट गया तो हम आसानी से अपना आंसर निकाल लेंगे। अगला देखिए क्या है, बोला है एक वस्तु का अंकित मूल्य दो हजार रुपये, एमआरपी कितना है दो हजार रुपये। अब इस वस्तु को 15% और 20% छूट के बाद बेचा जाए तो विक्रय मूल्य क्या होगा। ठीक है, अंकित मूल्य दे रखा था, दोनों डिस्काउंट दे रहा दे रखा था, क्रमागत छूट है 15% और 20% के क्रमागत छूट के बाद जो है उसका विक्रय मूल्य क्या होगा। तो ध्यान से समझिएगा, वस्तु का क्रय मूल्य कितना है दो हजार रुपये, पहली बार कितना छूट दिया है पंद्रह परसेंट, तो पंद्रह परसेंट छूट का मतलब इस वस्तु के इसके क्रय मूल्य के पचासी परसेंट में बेचा जाएगा, और दूसरा छूट है बीस परसेंट मतलब कि इसके अस्सी परसेंट में। बस कैलकुलेट करिए, आंसर आपका आ जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। पंद्रह परसेंट और उसके बाद बीस परसेंट, पंद्रह परसेंट छूट का मतलब है कि वस्तु को उसके क्रय मूल्य के यानी उसके एमआरपी के एमआरपी के अंकित मूल्य के पचासी परसेंट में ही बेचा जा रहा है। दूसरा बीस परसेंट छूट है मतलब अस्सी परसेंट में। अगला देखिए क्वेश्चन आपका ट्रेन से था, बोला है दो समान लंबाई की रेलगाड़ी, दो रेलगाड़ी जिसका लंबाई क्या है समान है, जिसमें से एक का चाल है छप्पन मीटर पर सेकेंड, दूसरा का चाल है छियालीस मीटर पर सेकेंड, एक दूसरे को छियालीस सेकेंड में पार करता है अगर यह समान दिशा में हो, दोनों का डायरेक्शन क्या हो सेम डायरेक्शन में हो, तो हमें बताना है दोनों रेलगाड़ी का चाल। देखिए जब भी आपसे पूछे ना क्रॉसिंग टाइम यानी कि पार करने में लगा समय, उस केस में फॉर्मूला हम लोग यूज करते हैं रिलेटिव डिस्टेंस बट्टा रिलेटिव वेलोसिटी। अब यह क्या होता है इसको समझिए। जब भी क्रॉसिंग वाला क्वेश्चन आपको मिले, चाहे तो एक दूसरे को पार करे या पहला दूसरे को पार करे, क्रॉसिंग टाइम के लिए फॉर्मूला हम लोग यही यूज करेंगे। क्रॉसिंग टाइम यानी पार करने में लगा समय बराबर रिलेटिव डिस्टेंस बटा रिलेटिव वेलोसिटी। रिलेटिव डिस्टेंस का मतलब क्या होता है, जो दो सिस्टम एक दूसरे को पार करेगा ना उसके लंबाई का योग। जैसे मान लीजिए कि कोई दो ट्रेन एक दूसरे को पार किया है तो दोनों के लंबाई का योग, ठीक है। एक रेलगाड़ी है, एक बस है, एक दूसरे को पार किया है, दोनों के लंबाई का योग। एक व्यक्ति एक ट्रेन है, दोनों एक दूसरे को पार किया, उसके लंबाई का योग। यानी रिलेटिव डिस्टेंस का मतलब होता है जो दो सिस्टम एक दूसरे को पार किया है उसके लंबाई का योग।
और रिलेटिव वेलोसिटी, इसको क्या पढ़ेंगे, इसको ड्रेल व्रेल मत पढ़िएगा, यह रिलेटिव डिस्टेंस, यह रिलेटिव वेलोसिटी। रिलेटिव वेलोसिटी का मतलब होता है, वेलोसिटी का मतलब होता है स्पीड, रिलेटिव वेलोसिटी का मतलब होता है दोनों रेलगाड़ी के चाल का योग या फिर दोनों रेलगाड़ी के चाल का अंतर। यह डिपेंड करता है रेलगाड़ी के Direction पे। रिलेटिव डिस्टेंस को Direction से कोई मतलब नहीं है, लेकिन रिलेटिव वेलोसिटी को Direction से मतलब है, क्योंकि विपरीत दिशा में रहने पर ना चाल को हम लोग जोड़ते हैं। V one plus V two कब होगा? रिलेटिव वेलोसिटी, जब दोनों रेलगाड़ी विपरीत दिशा में हो। और V one minus V two कब करेंगे? जब समान दिशा में हो। बस इतना सा कॉन्सेप्ट है और इस पे क्वेश्चन अभी लगातार पूछा जा रहा है, आसानी से आप बना सकते हैं। आइए क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। बोल रखा है कि एक दूसरे को पार करता है 26 सेकंड में, तो क्रॉसिंग टाइम दे रखा है, लिख दिए। रिलेटिव डिस्टेंस, अच्छा दोनों का यहाँ पे लंबाई नहीं पता है तो एक का लंबाई x, दूसरा का x, तो दोनों रेलगाड़ी को मिला करके कितना हो जाएगा? 2x हो जाएगा। समान लंबाई का गाड़ी है तो पहला का लंबाई x, दूसरा का भी x, तो relative distance x plus x two x हो जाएगा। बट रिलेटिव वेलोसिटी, तो रिलेटिव वेलोसिटी के लिए हमें क्या देखना पड़ेगा कि दोनों रेलगाड़ी एक ही दिशा में है कि विपरीत दिशा में। तो क्वेश्चन में बोला है समान दिशा में, तो चाल को घटाइए, छप्पन में से छियालीस माइनस करिए, कितना होगा? दस। जब चाल यहाँ पे लिखिएगा तो देख लीजिएगा, अगर ये हम मीटर पर सेकेंड में है तब तो ठीक है, और अगर नहीं है तो फिर इसमें पाँच बट्टा अट्ठारह से गुना करेंगे। चाल को मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट जरूर करिएगा, क्योंकि समय यहाँ सेकेंड के फॉर्म में है, ठीक है। और रेलगाड़ी का लंबाई पूछा जो कि आपका मीटर में ही होगा, तो हमेशा इस पार्ट को देखिएगा कि यह जो वैल्यू आया है वह अगर मीटर पर सेकेंड में है तो फिर ऐसे ही छोड़िए, और अगर नहीं है तो फिर इसमें आप पाँच बट्टा अट्ठारह से गुना करिए, यहाँ है इसलिए छोड़ दिए। सोल्व करिए, आंसर आपका आ जाएगा। देखिए दो से काटेंगे यहाँ पे तेरह हो जाएगा, तेरह गुने दस एक सौ तीस, यही वैल्यू किसका हो गया? एक्स का। एक्स क्या माने थे? प्रत्येक रेलगाड़ी की लंबाई, तो प्रत्येक रेलगाड़ी की लंबाई यहाँ पे हो जाएगा आपका एक सौ तीस। आगे चलिए अगले क्वेश्चन में, यहाँ पे देखिए दो रेट दे रखा था। क्वेश्चन क्या था समझिएगा, बोला था दो हजार रुपए पर साढ़े चार प्रतिशत और साढ़े पांच प्रतिशत वार्षिक दर से दो वर्षों में ब्याज में कितने रुपए का अंतर आएगा। दो रेट है, साढ़े चार परसेंट और साढ़े पांच परसेंट। एक साल में कितने परसेंट का अंतर आएगा? एक परसेंट का। तो फिर दो साल में कितने का, देख लीजिए ना अंतर कितना है रेट में, साढ़े चार और साढ़े पाँच। रेट साढ़े चार का मतलब एक साल में साढ़े चार परसेंट ब्याज, तो एक साल में एक परसेंट का अंतर आ जाएगा, तो दो साल में कितने परसेंट का? दो परसेंट का। मतलब जो भी मूलधन है ना उसके दो प्रतिशत के बराबर ब्याज में अंतर आएगा। प्रतिशत का मतलब बट्टा में सौ होता है, बीस, यहाँ पे बीस है ना, बीस गुने दो यानी कि अंतर कितने रुपए का हो जाएगा? चालीस रुपए का हो जाएगा। बस तीन साल में बोलता, एक साल में एक परसेंट तो तीन साल में तीस परसेंट, दस साल में तो बोलता तो दस परसेंट हो जाता। बस आगे चलिए, यहाँ पे देखिए ये टाइम एंड वर्क से क्वेश्चन आपका पूछा था, बोला था कि ए का इफिशियंसी, ए का कार्य क्षमता जो है, कार्य कुशलता जो है वह बी से तिगुना है, तो बी का क्षमता अगर हम एक लेंगे तो ए का क्षमता कितना होगा? तीन। ए का कार्य कुशलता बी से तिगुना है, मतलब ए एक दिन में अगर तीन यूनिट काम करता है तो बी कितना? एक यूनिट।
आगे ए और बी किसी काम को 36 दिन में, हमेशा ऐसे क्वेश्चन में इफिशियंसी के बाद ना किसी न किसी वर्कर का डे देगा। यहाँ किसका डे दिया है, ए और बी दोनों का। आप सोचिए जरा सा कि ए और बी मिलाकर के इफिशियंसी कितना है, तीन और एक चार, और इस चार इफिशियंसी वाला को समय कितना दिन लगा, 36 दिन, यानी काम का मात्रा चार गुने छत्तीस होगा, ठीक है। अगर क्वेश्चन में बोलता कि ए को 36 दिन, मतलब ए का इफिशियंसी तीन, तीन इफिशियंसी वाला को 36 दिन, तो काम का मात्रा तीन गुने छत्तीस लेते। अगर बोलता बी को 36 दिन, मतलब एक इफिशियंसी वाला को 36 दिन, तो एक गुने छत्तीस करते। यहाँ चार गुने छत्तीस क्यों किए हैं, क्योंकि दोनों को 36 दिन लगता है, तो दोनों मिला के इफिशियंसी चार, चार इफिशियंसी वाला को 36 दिन। अब इस काम को जिससे लेना होगा उसके इफिशियंसी से भाग, ए कितना दिन में, यानी बट्टा में ए का इफिशियंसी, बस क्वेश्चन आपका सोल्व हो गया। चार गुने बारह, आंसर क्या होगा, 48 दिनों का समय जो है वो आपको किसको लगने वाला है, बी को, सॉरी हाँ ए को लगने वाला है। बी को पूछता तो बट्टा में बी का इफिशियंसी यानी कि एक लिखते हैं। आगे चलिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए क्या है। इस क्वेश्चन में बोला यह गया था कि दस सौ तिरासी में कितना से गुना करे कि यह पूर्ण वर्ग बन जाए। या क्वेश्चन ऐसे भी रहा हो सकता है कि दस सौ तिरासी गुना एक्स, एक्स के स्थान पर कौन सा वैल्यू ले कि यह एक पूर्ण वर्ग बन जाए। हमेशा एक चीज ध्यान रखिएगा कि पूर्ण वर्ग संख्या हम लोग उसको बोलते हैं ना जिसके अभाज्य गुणनखंड जोड़े के रूप में आए। जैसे देखिए 9 एक पूर्ण वर्ग संख्या है, क्योंकि 9 को तोड़िएगा तो तीन गुने तीन, इसका अभाज्य गुणनखंड किस रूप में आया है, जोड़े के रूप में आया है। तो सबसे पहले आप इसको अभाज्य संख्या में तोड़िए। देखिए दो से तो कटेगा नहीं, तीन से काटिए, आठ तीन ग्यारह एक बारह है तो तीन तिया नौ, यहाँ बचेगा एक, तीन छक्के अठारह, तीन एकम तीन, तीन सौ इकसठ। देख के लग रहा है कि यह उन्नीस से कटेगा क्योंकि उन्नीस का स्क्वायर तीन सौ इकसठ होता है। अब अभाज्य संख्या में इसको तोड़ दिए। अभाज्य संख्या में तोड़ने के बाद देखिए जरा सा कि यहाँ पे पेयर कौन बना रहा है, तो उन्नीस तो पेयर बना दिया, लेकिन तीन पेयर नहीं बनाया, तो जो पेयर नहीं बनाया है वही हमारा क्या हो जाएगा, वही हमारा आंसर हो जाएगा। क्योंकि इन संख्या में जब आप तीन से गुना करिएगा तो उन्नीस का भी जोड़ा हो जाएगा, तीन का भी जोड़ा हो जाएगा, यह पूर्ण वर्ग संख्या बन जाएगा। तो क्वेश्चन पूछे कि इसमें कितना से गुना करे कि पूर्ण वर्ग बन जाएगा, तो आंसर यही होगा। अगर पूछे कितना से भाग करे कि पूर्ण वर्ग बन जाएगा, तो भी आंसर आपका यही होगा। ठीक है, मान लीजिए किसी नंबर को आप तोड़े तो वैल्यू इस तरह से आया, तीन गुने पांच गुने सात गुने सात गुने ग्यारह गुने ग्यारह। किसी संख्या को तोड़ने पर इस तरह से वैल्यू आया, इसको हम इस फॉर्म में अगर लिख दे तो। अब आपसे पूछा जाए कि इसमें कितना से गुना करें कि पूर्ण वर्ग बन जाए, तो देखिए इसमें पेयर किसका नहीं है, तीन का, तो एक तो तीन से गुना करना पड़ेगा, फिर पाँच का तो एक तो पाँच से गुना करना पड़ेगा, सात का पेयर है, ग्यारह का पेयर है, तो इन नंबर से हमें गुना नहीं करना पड़ेगा, मतलब तीन और पाँच का पेयर लगाना पड़ेगा। तो हमें कितना से गुना करना पड़ेगा, तीन गुने पाँच यानी कि पंद्रह से। कितना से भाग करना पड़ेगा, तीन गुने पाँच पंद्रह। गुना के केस में भी वही आंसर, भाग के केस में भी वही आंसर। और अगर पूर्ण घन वाला बोले तो वहां पे तीन तीन नंबर को हम एक साथ लेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
हमने माध्य माध्यिका में इस चीज़ को बताया था, यहाँ से क्वेश्चन अब इस बार पूछा गया है। क्वेश्चन में देखिए माध्य दे रखा है और बहुलक दे रखा है, माध्यिका पूछा है। इन तीनों में से कोई दो दे, दे करके तीसरा आपसे पूछे तो फॉर्मूला हम लोग यही यूज करेंगे, बहुलक बराबर यानी मोड बराबर। बहुलक बराबर क्या होगा, तीन गुने माध्यिका। देखिए बड़ा वैल्यू कौन सा, इसमें लिखने के क्रम में अगर देखें तो बड़ा कौन दिखता है, माध्यिका, तो माध्यिका में तीन से गुना करिएगा, और छोटा दिखता है माध्य, तो माध्य में दो से गुना करिएगा, और बड़ी में से छोटी वैल्यू माइनस करिएगा, इस तरीके से, ठीक है। बहुलक बराबर तीन गुने माध्यिका माइनस दो गुने माध्य, बहुलक बाहर रहेगा, माध्यिका में तीन से गुना, माध्य में दो से गुना, ठीक है, बड़का में तीन से, छोटका में दो से गुना। अब क्वेश्चन में क्या दे रखा है, बहुलक है तेईस, तो लिख लीजिए बहुलक के स्थान पर बहुलक बराबर तीन गुने माध्यिका, माध्यिका कितना है नहीं पता है, तो तीन गुने यहाँ पे माध्यिका को हम m मान लिए या x मान लेते हैं, ठीक है। माध्यिका का वैल्यू कितना मान लिए, x मान लिया, यही हमें निकालना है, तो तीन गुने x हो जाएगा, माइनस दो गुने माध्य, माध्य कितना है पैंसठ, दो गुना पैंसठ एक सौ तीस हो जाएगा, माइनस एक सौ तीस बराबर के इधर आके तेईस में जुड़ेगा, माइनस है इधर बराबर की इस तरफ जंप करेगा तो प्लस, तो एक सौ तीस प्लस तेईस एक सौ तिरपन, एक सौ तिरपन वैल्यू किसका हो गया, थ्री एक्स का हो गया। एक्स का वैल्यू निकाल लीजिए, आंसर आ जाएगा, तीन से काटिए, तीन पंचे पंद्रह, तीन एकम तीन, यानी एक्स का वैल्यू तीन हो गया। एक्स माने थे माध्यिका, माध्यिका कितना हो जाएगा आपका, माध्यिका आपका तीन हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन में आइए। एक Quadratic Equation यहाँ पे आपको बनाना था, ठीक है, द्विघात समीकरण आपको बनाना था। अच्छा, द्विघात समीकरण बनाने के लिए हम लोग फॉर्मूला क्या क्या यूज कर सकते हैं देखिएगा। पहला पहला तो आपका यह है सीधे एक्स स्क्वायर माइनस मूलों का योगफल, तो एक मूल अल्फा दूसरा मूल अगर बीटा दे रखा है तो मूलों को जोड़ के यहाँ लिखेंगे और इसमें गुना करेंगे एक्स से, और साथ में अंतिम में क्या लिखते हैं, प्लस मूलों का गुणनफल is equal to zero, quadratic equation आपका बन जाएगा। या फिर इसको हम लोग ऐसे भी लिखते हैं, देखिएगा, x माइनस अल्फा यानी पहला मूल इंटू एक्स माइनस बीटा यानी कि दूसरा मूल, और बराबर में क्या लिखते हैं, जीरो। इन दोनों फॉर्म में ऑप्शन दे रखा होता है, तो जिस फॉर्म में ऑप्शन आपका दे रखा होगा उसी तरीके से हम लोग क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। अगर इस फॉर्मेट में है x minus something x minus something इस फॉर्म में दे रखा है तो हम इस फॉर्म में इक्वेशन बनाएंगे, और अगर ऑप्शन इस फॉर्म में दे रखा है तो इस फॉर्म में। यहाँ पे क्वेश्चन क्या है कि एक मूल दूसरे का आधा, इसका इक्वेशन हमें बताना था, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक मूल मान लेते हैं, एक मूल यहाँ पे मान लेते हैं टू एम, कुछ भी मान सकते हैं, तो दूसरा मूल जो इसका होगा वह क्या हो जाएगा, दूसरा मूल m हो जाएगा। एक मूल दूसरे का आधा, तो एक मूल हम टू एम मान लिए, टू एम का आधा कर देंगे, कितना हो जाएगा, m हो जाएगा। दोनों मूल पता लग गया है। अगर मान लीजिए कि मूल दे रखा होता उस केस में क्या करते, एक मूल दे रखा होता उसको आधा करके हम लोग दूसरा मूल निकाल लेते, लेकिन सीधे बोला है तो एक m मानेंगे, दूसरा हमारा, एक टू एम मानेंगे, दूसरा m हो जाएगा। अच्छा m क्यों नहीं माने, m अगर लेते तो यह m तो यह m बाई टू हो जाता, बात वही होता, एक मूल दूसरे का आधा आधा ही होता, लेकिन वहाँ कैलकुलेशन फ्रैक्शन का फॉर्म दे देता, इस वजह से। अब देखेंगे जिस फॉर्म में है उस फॉर्म में इक्वेशन बना देते हैं, तो हम इस फॉर्म में बनाते हैं अभी एक्स स्क्वायर माइनस क्या लिखेंगे, अल्फा प्लस बीटा कितना है, टू एम और एम थ्री एम गुना एक्स, तो थ्री एम एक्स हो जाएगा, प्लस आगे क्या है, मूलों का गुणनफल यानी टू एम गुना एम, तो कितना हो जाएगा टू एम स्क्वायर बराबर क्या होगा, बराबर जीरो। यही आपका इस क्वेश्चन का क्या होगा, यही आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। Alpha plus beta into alpha into beta, तो अल्फा का मान है टू एम, बीटा का मान है एम, टू एम गुना एम यानी कि two m square, x square minus two m x plus two m square बराबर जीरो। यही आपका क्या होगा, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। या फिर आप इस फॉर्म में भी लिख सकते थे x minus two m into x minus m बराबर जीरो। वह डिपेंड करता है ऑप्शन आपका किस फॉर्म में दे रखा था। और Quadratic Equation से लगातार क्वेश्चन आपका पूछा जा रहा है, इसलिए हमने लेटेस्ट वीडियो भी Quadratic Equation पे बनाया था। चलिए देखिएगा इस क्वेश्चन में क्या बोला था, बोला है दो संख्याओं का योग पचपन है, मौसा पाँच है, ठीक है। योग दे रखा था, मौसा दे रखा था, अच्छा लसा भी क्वेश्चन का दे रखा था, लसा यहाँ पे क्या हो गया देख लेते हैं। हम लोगों से पूछा गया था इसके व्युत्क्रमों का योग, एक बार चेक कर लेते हैं। हाँ जी, लसा और मसा दे रखा था, लसा 120, ठीक है, लसा कितना दे रखा है 120 दे रखा है। और हम लोगों से पूछा है व्युत्क्रमों का योग। व्युत्क्रम वाले क्वेश्चन को हम लोगों ने पहले भी देखा है, ध्यान से समझिएगा। जैसे मान लीजिए एक संख्या x है, दूसरा संख्या y है, तो अगर इसके व्युत्क्रमों का योग पूछ रहा है मतलब आपसे एक बट्टा x प्लस एक बट्टा y का मान पूछ रहा है। जोड़ के देखिए क्या वैल्यू आएगा, जब आप इसको जोड़िएगा तो यह हो जाएगा आपका x प्लस वाई बट्टा एक्स वाई, यही तो होगा, y इधर x इधर, y प्लस एक्स या x प्लस वाई। यानी किन्हीं दो संख्या x और y के व्युत्क्रमों का योग क्या होगा, उनका योग बट्टा उनका गुणनफल, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इन दोनों नंबर का योग तो दे रखा है, जिसके व्युत्क्रमों का योग निकालना है तो योग ऊपर लिख दिए और बट्टा में उनका गुणनफल। तो गुणनफल कैसे निकालेंगे, तो किन्हीं दो संख्याओं का जो गुणनफल होता है वह उसके मौसा और लौसा के गुणनफल के बराबर, यानी पाँच गुने एक सौ बीस के बराबर। पहले भी यह क्वेश्चन पूछा है। कोई दो जो, दो जो संख्या होता है उसके लौसा और मौसा का जो गुणनफल होता है वह उन दोनों संख्या के गुणनफल के बराबर, यानी दोनों संख्या का गुणनफल हम लोग लसा मौसा से निकाल सकते हैं। और बस हमें यहाँ पे यही करना था, योग बट्टा यहाँ पे गुणनफल, पाँच से काटिए ग्यारह, यानी ग्यारह बट्टा एक सौ बीस, यही क्या होगा आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो इतना ही क्वेश्चन अब तक हमारे पास आया था, इस वीडियो में हम लोग इतना ही देखेंगे। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इसके अलावा लाइक और शेयर करते रहें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में फिर से कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ। थैंक यू, जय हिंद।